वस्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरत हर कोई अंदोलित है, हर किसी के चेरे पर तनाओ और हर कोई बोल उठा है कि पहली बार ऐसी फिल्म बनी है जिसने कश्मीरी पंडितों के दर्द को दुनिया के सामने लाकर रख दिया दिल को जगजोडने वाली है फिल्म, वाटसेप पर खूग घूम रही है बावजुद इसके दर्शकों को इस फिल्म ने सिनेमा हौल की तरफ रुख करने के लिए मजबूर कर दिया करोना काल से अब तक बेहत कठीन दौर से गुजर रहे सिनेमा उध्योग को निश्चेत रूप से दा कश्मीर फाइल्स ने संजीवनी देने का काम किया है इवेक अगनी होतरी के इस फिल्म को रेटिंग भी 10 out of 10 मिली है जो इसकी लोग प्रेता को दर्शानिकली काफी है तक श्मीर फाइल्स ने पिसले दिन बॉक्स आफिस पर 3.25 करोड रुपे की कमाई की थी लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं फिल्म की कमाई में भी इजाफा होता जा रहा है फिल्म ने विकेंड पर कुल 22.25 करोड रुपे का करेक्शन किया था हलाकि विग डे पर फिल्म ने रवीवार का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया हर चौथे दिन यानि सोववार को जबर्दस उचाल मारी है आज मंगल वार को फर्स्ट बाइट की टीम ने मेरट के पीवेस मॉल में फिल्म देखकर निकले लोगों के विचार जाने है फर्स्ट बाइट समवाद अता शिवानी गौदम की है रिपोर्ट देखिया आज में एक करोल में जिजिए में यानि गाङए आगिया… ज हिल्म जभाचने के विचार जह करता। मैं जाल ट्रैम एक दोपन आपिवन एका our हूँ को आज में आफु को जाति कि अब आपने वारे में तो पता हो ना कि हमारे साथ हुआ क्या है अब अच्छी मुवी ती जो चीज हमें अब तक पता नहीं थी वह हम को पता चली है कि हमारे साथ क्या क्या हुआ है बहुत अच्छी मुवी थी है अब यह सचाई किसी को पता नहीं थी बहुत कम लोग इसके वारे में जानते थे आज यह सचाई जो भी यहां पर आएगा वह देख पाएगा जो आपको आज तक नहीं पता थे मूवी के बाद मेरा नाम कपिल त्यागी है मैं कहना चाहता हूं में जो सच्चा ही आज मैं पता चलिए वो इस देश के सैकुलर भांड हो नहीं हमें आज तक पता नहीं चलने दी उससे इतना दुखवा है कि हमारे ब्रहांबनों पर किस तरह से पंडितों को निकाला गया हूं से आज उससे देखकर रोना आगया यहां पर आते हुए इस यूवाँ में आप देख रहे हो क्या से जोश है क्यों क्योंकि वह भांड हो ने जो सेकुलर भांड जो आज तक भी हमें भाईचारे का पड़ा रहे हैं यह भाईचारे में सिर्फ हिंदू अचारा बनता आया भाई लोग सभ पामें इस मूवी पर बैन लगाने का ऐसा प्रोच किया गया नहीं इस पर बैन लगाना क्यों चाहिए भारत की सच्छा ही भारत के लोगों को ना पता चले इसलिए बैन लगाया जाए नहीं करते हैं उसके लिए कुछ भी करना पड़ेगा करेंगा तो आपका नाम मेरा नाम प्रोफेसर अनुराक्तियागी डॉक्टर अनुराक्तियागी मैं विश्विद्याला केंपस में शिक्षक हूं और आपके चैनल के माध्यम से ये संदेज अच्छा जा रहा है दूसरा है कि आप तो बहुत देर हो चुकी इस फिल्म को पर कोई परतीवन अपनी ल आज जो 375 से के लिए हम आज तक संगर स्रत रहे तो वो 2019 में 20 अगस्त में परिवर्तित हो गया यह दोनों दोहराएं जो मुख्यदाराएं थी हटाई गई और आज कस्मीर भी हमारे देश का अभिन भाग है जैसे सिक्किम में भी ऐसा हुआ करता था मैं highly impressed दूएं इस फिल्म से कि जो हमारा इतिहास है उसे दुबारा से नों ने बताया हो जागर किया गया है अगर हमें उसका ग्यान ही नहीं है तो हम लड़ेंगे कैसे पहले हम अपने सिद्धांत का और अपने स्वावीमान जो हिंदू संब्यदान है हिंदू स्वावीमा के बाद लोगों में एक अजीब ही और एक बहुत ज्यादा उत्सा दिख रहा है लोगों को कहना है कि आज तक जो सचाई हमें नहीं पता चल पाई वो हमें आज इस मूवी को देखने के बाद पता चलिए धन्यवाद इस ख़बर में फिलाल इतना है आप देख तेरिया फास् कि अ झाल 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 झाल